आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक Arvind Kejriwal ने पंजाब के मुख्यमंत्री Bhagwant Mann के साथ Rajasthan के जयपुर में तिरंगा यात्रा निकाली। लोगों की भीड़ भी उमड़ी। केजरीवाल ने यहां कहा कि उन्नीस सौ तिरानवे से भाजपा और कांग्रेस ने मिलकर बारी बारी Rajasthan को लूटा है। ये भ्रष्टाचार का आरोप लगाते हैं, लेकिन आज तक किसी को जेल नहीं भेजा। इनकी आपस की सेटिंग है। दोनों पार्टियों के अंदर सीएम की कुर्सी के लिए लड़ाई चल रही है। मनीष सिसोदिया ने दिल्ली के सरकारी स्कूल ठीक कर दिए तो इन्हें बर्दाश्त नहीं हुआ और उन्हें जेल भेज दिया गया। ये स्कूल नहीं बना सकते। Rajasthan में भी दिल्ली जैसे शानदार स्कूल अस्पताल बन सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपकी ईमानदार सरकार लानी होगी। अपनी इस तिरंगा यात्रा से Rajasthan में एंट्री करने जा रहे हैं Arvind Kejriwal. जयपुर में तिरंगा यात्रा को संबोधित करते हुए आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक Arvind Kejriwal ने कहा कि आजादी के बाद से आज तक Rajasthan में 48 साल कांग्रेस ने राज किया है और 18 साल भाजपा ने। अब कांग्रेस और भाजपा वाले ये नहीं कह सकते कि Rajasthan की जनता ने हमें मौका नहीं दिया। 48 साल बहुत लंबा वक्त होता है, 18 साल भी बहुत होते हैं। इसके बावजूद हम देखते हैं कि Rajasthan का क्या हाल है। Rajasthan में बहुत गरीब हैं, किसान मजदूर आत्महत्या कर रहे हैं, किसानों को अपनी फसल के सही दाम नहीं मिल रहे, बेरोजगारी और महंगाई है और पेपर लीक हो रहे हैं। पूरे Rajasthan का बहुत बुरा हाल है। शहीदों की विधवा जब अपना हक मांगने जाती हैं तो बेइज्जत करके वापस भेज दी जाती हैं। उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर आज तक Rajasthan में एक बार भाजपा और एक बार कांग्रेस की सरकार बनती आई है। लोगों ने बारी बारी कांग्रेस और भाजपा को मौका दिया और बारी बारी दोनों ने Rajasthan को लूटा है। ये कहना है Arvind Kejriwal का। Arvind Kejriwal तिरंगा यात्रा के दौरान Rajasthan की जमीन पर अपना दबदबा बढ़ाने के प्रयास में है। एक बात जो Arvind Kejriwal ने कही जिसकी चर्चा हो रही है, चूंकि Rajasthan में इस साल के अंत में चुनाव होने हैं, इसलिए राजनीतिज्ञों का कोई भी बयान यूं ही नहीं लिया जाता। Arvind Kejriwal ने एक बात कही कि वसुंधरा राजे और Ashok Gahlot की अच्छी बनती है। केजरीवाल ने यह आरोप लगाया कि दोनों पार्टियों में सीएम की कुर्सी की लड़ाई चल रही है। मैंने सुना है कि वसुंधरा राजे और Ashok Gahlot की बड़ी अच्छी बनती है, उनमें बड़ी दोस्ती है। Ashok Gahlot पर थोड़ी सी आंच आ जाए तो उनके लिए वसुंधरा पूरी भाजपा को खड़ी कर देती हैं। बीच में सुनने में आया था कि भाजपा वाले वसुंधरा राजे को हटा रहे हैं तो Ashok Gahlot ने उनके समर्थन में पूरी कांग्रेस लगा दी। कांग्रेस और भाजपा अलग अलग पार्टियां नहीं है, एक ही वसुंधरा राजे और Ashok Gahlot की पार्टी है। Rajasthan चाहे जिसकी सरकार बना ले, लेकिन सरकार तो वसुंधरा और गहलोत की ही चलेगी। ये कहना था Arvind Kejriwal का। Arvind Kejriwal के साथ पंजाब के मुख्यमंत्री Bhagwant Mann भी नजर आए। उन्होंने कहा कि Rajasthan में भाजपा और कांग्रेस ने बारी बारी से पांच पांच साल Rajasthan को लूटा है। अभी तक जनता के पास कोई विकल्प नहीं था। भगवान ने अब झाड़ू भेज दी है जो इस गंदगी की सफाई करेगा। 16 मार्च को पंजाब में आम आदमी पार्टी की सरकार को एक साल पूरे हो जाएंगे। पंजाब में 117 में से 92 सीटें आम आदमी पार्टी को मिली थी और बीजेपी को केवल दो सीटें मिली थी। Rajasthan में भी जनता झाड़ू चलाने को तैयार है। Bhagwant Mann भी जमकर भाजपा और कांग्रेस पर हमलावर दिखाई पड़े। केजरीवाल जब Rajasthan पहुंचे थे तो उन्होंने वीरांगनाओं के मुद्दे पर सरकार पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि शहीदों की वीरांगनाओं से बदसलूकी की गई, ये नहीं होना चाहिए था। शहीदों के परिजनों को हम दिल्ली में एक करोड़ रुपए देते हैं।
देवर की नौकरी की मांग पर उन्होंने कहा कि वीरांगना के पति ने देश के लिए शहादत दे दी, अब शहीद के परिवार से किसी को तो नौकरी देनी होगी, इसमें भला गलत क्या है। आपको बता दें कि पिछले कई दिनों से वीरांगनाओं के मुद्दे पर Ashok Gahlot गिरते नजर आ रहे हैं और जब Arvind Kejriwal तिरंगा यात्रा के दौरान Rajasthan के जयपुर में थे तो उन्होंने भी इस मुद्दे को उठाया और जमकर अपनी बात कही। बहरहाल इन सब बातों के बीच सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि Arvind Kejriwal ने सीधे सीधे ये कहा है कि वसुंधरा राजे और Ashok Gahlot ही एक दूसरे के लिए हैं और अच्छे दोस्त हैं और ये दोनों मिलकर ही Rajasthan में सरकार चलाते हैं, पार्टी से इसका कोई लेना देना नहीं। चुनावी साल है Rajasthan में, निश्चित तौर पर इस तरीके के आरोप प्रत्यारोप का दौर आगे भी देखने मिलेगा, लेकिन अब आम आदमी पार्टी का विस्तार करते हुए Rajasthan की जमीन पर Arvind Kejriwal की सक्रियता निश्चित तौर पर भाजपा और कांग्रेस दोनों के लिए परेशानी है, क्योंकि थर्ड ऑप्शन अभी तक Rajasthan की जनता के पास नहीं था और यही तस्वीर पंजाब में देखने मिली थी जहां आम आदमी पार्टी ने झंडे गाड़े। अब Rajasthan में इस तरह से Arvind Kejriwal की एंट्री और उनका इस तरीके से मुखर होना निश्चित तौर पर कांग्रेस और बीजेपी दोनों के खेमे में हलचल मचाएगा।
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप फेसबुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।